नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इन्वेस्टिंग क्लब में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको SBI retirement fund क्या है इसके बारे में बताएंगे। दोस्तों, एसबीआई का रिटायरमेंट फंड एक तरह का mutual fund है जिसमें आप एसआईपी या फिर लंप सम एक साथ निवेश जो है वह कर सकते हैं। इस mutual fund को रिटायरमेंट की ध्यान में देखकर बनाया गया है। इस mutual fund में आप पैंसठ साल की उम्र तक निवेश कर सकते हैं, यानी अभी आपकी उम्र जो भी हो, आप अभी से लगातार पैंसठ साल तक इस उम्र को इस mutual fund में निवेश कर सकते हैं। इस mutual fund की खास बात यह है कि यह रिटायरमेंट को ध्यान में रख कर बताया गया है। साथ ही साथ इसमें जो है पचास लाख का टर्म इंश्योरेंस जो है वह भी आपको बिल्कुल फ्री मिलता है। यानी अगर आप तीन साल तक इस mutual fund में निवेश करते हैं तो आपको जो है चौथी साल में पचास लाख रुपए का टर्म इंश्योरेंस मिलेगा। टर्म इंश्योरेंस मतलब अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके जो नॉमिनी है उन्हें पचास लाख रुपए जो है वह मिलेंगे। इस mutual fund की सबसे खास बात यह है कि यह एसबीआई का mutual fund ही है। नॉर्मल जब आप एक बैंक में एफडी कराते हैं तो उसमें पाँच प्रतिशत या छः प्रतिशत का जो है आपको रिटर्न मिलता है, लेकिन इस तरह के mutual fund में जो है वह दस प्रतिशत या इससे ज़्यादा रिटर्न जो है आपको मिल सकता है। यह इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने एसआईपी जो है कब से शुरू की है और मार्केट की कंडीशन के ऊपर जो है वह निर्भर करता है। एसबीआई ने इसके साथ साथ जो है इसमें चार तरह के प्लान जो है उसकी घोषणा जो है वह की है। जो सबसे पहला है वह है एग्रेसिव, दूसरा है एग्रेसिव हाइब्रिड, तीसरा है कंजर्वेशन हाइब्रिड और चौथा है कंजर्वेटिव। अगर आपकी उम्र जो है कम है और आप ज़्यादा रिस्क जो है वह ले सकते हैं तो आप एसबीआई के जो एग्रेसिव प्लान है उसमें जो है आप निवेश कर सकते हैं। इसमें जिसकी उम्र चालीस साल है वो लोग निवेश कर सकते हैं। इसमें रिस्क जो है दूसरे फंड की तुलना में ज़्यादा है, लेकिन जो रिटर्न है वह भी दूसरे फंड की तुलना में जो है वह ज़्यादा मिलेगा। जिनकी उम्र जो है चालीस से पचास साल है वह लोग जो है वह एग्रेसिव हाइब्रिड जो है उस mutual fund में निवेश कर सकते हैं। जिनकी उम्र साठ साल तक है वह जो है वह कंजर्वेटिव हाइब्रिड में निवेश कर सकते हैं। और जिनकी उम्र जो है साठ साल से ऊपर है, यानी जिनकी उम्र साठ से पैंसठ साल के बीच में है, वह सिर्फ कंजर्वेटिव जो है उसमें निवेश कर सकते हैं। अगर आपकी उम्र कम है और जो है आप रिस्क जो है ज़्यादा नहीं लेना चाहता है तो भी जो है आप जो है दूसरे प्लान जो है उसमें स्विच कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपकी उम्र जो है पैंसठ साल से ज़्यादा है तब आप इस में फंड में निवेश नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हाँ, चैनल ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।